VK News, राष्ट्र के नाम।
नमस्कार, VK NEWS देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं तनु। यूक्रेन पे रूस के हमले का आज पांचवा दिन है और ये युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन भयानक तस्वीरें सामने आ रही हैं जो दिल दहला देने वाली हैं। इस युद्ध की स्थिति में हजारों की संख्या में भारतीय छात्र भी यूक्रेन में फंसे हुए हैं, जिनको वहां से निकालने में सरकार दिन रात कोशिश कर रही है। अभी भी छात्रों का अपने वतन वापसी का सिलसिला जारी है। वहीं दूसरी ओर ताजा अपडेट के मुताबिक तकरीबन बारह सौ छात्रों को भारत वापस लाया गया है। युद्ध की भयावह मंजर देखकर हर कोई अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा है। यूक्रेन के सैनिक अपनी जान की परवाह किए बिना देश की सुरक्षा के लिए मैदानों में डटे हैं। जहां एक तरफ छात्रों की वतन वापसी शुरू हो चुकी है, वहीं इसी बीच अपनी जान जोखिम में डालकर सेफ लैंडिंग करवाने वाले एक ऐसे पायलट की चर्चा हो रही है जिन्होंने छात्रों को सुरक्षित वतन वापसी का बीड़ा उठाया और उस काम को पूरा भी कर दिया, जिसने इस भयानक स्थिति में भी अपनी हिम्मत और हौसलों से विमान की सेफ लैंडिंग कराकर ढाई सौ छात्रों को वतन वापस ले आया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं Anchit Bhardwaj की, जो ढाई सौ छात्रों को भारत वापस लेके आए हैं, जिन्होंने अपनी हिम्मत से इतने छात्रों की जान बचाई है। इससे पहले भी इन्होंने अपनी साहस का परिचय दिया था। ऐसा पहली बार नहीं है कि उन्होंने ऐसा कारनामा करके दिखाया हो। इससे पहले भी उन्होंने लंदन में आए भीषण तूफान में, जहां दुनिया की बाकी एयरलाइंस हिम्मत हार गई थी, तब एयर इंडिया के भारतीय पायलट Anchit Bhardwaj ने अपनी हिम्मत का परिचय देते हुए इन्होंने सुरक्षित और सेफ लैंडिंग कराकर सभी को चौंका दिया था और इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पे खूब तेजी से वायरल हुआ था। अब एक बार फिर यही कैप्टन अंचित यूक्रेन में फंसे ढाई सौ भारतीय छात्रों को सुरक्षित वापस ले आए हैं। रविवार सुबह यूक्रेन के बुखारेस्ट से एयर इंडिया की flight L nineteen forty two Delhi पहुंची। विमान के पायलट कैप्टन अंचित ने बताया कि पाकिस्तान सहित सभी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने इस विशेष मिशन में साथ दिया। रोमानिया से दिल्ली तक, साथ ही तेहरान के रास्ते पाकिस्तान तक सभी ए टी सी नेटवर्क से भरपूर सहयोग मिलता रहा, जिससे हम तय समय सीमा में भारत पहुंच गए। Anchit Bhardwaj ने बताया कि सबसे अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान ने बिना कारण पूछे ही आगे का हमें सीधा हवाई मार्ग दिया। इससे समय की बचत हुई। एयर इंडिया के इस विमान में चालक दल के दो दर्जन से ज्यादा सदस्य सवार थे। रोमानिया के लिए विशेष उड़ान के लिए पांच पायलट, चौदह केबिन क्रू, तीन विमान इंजीनियर और दो सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया गया था। अंचित बताते हैं कि उन्हें सभी सरकारों का भरपूर सहयोग मिला है, जिसके कारण हमने एक तय समय में ये मिशन पूरा किया है। सभी देशों ने भारत के इस मिशन में पूरा पूरा साथ दिया है। वहीं भारत ने भी अब अपने छात्रों को निकालने के लिए कमर कस ली है। जी हाँ, आपको बता दें कि रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध के बीच सबसे बड़ी चिंता भारतीयों को वहां से निकालने की है। भारत सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए मिशन लॉन्च किया है और इसे ऑपरेशन गंगा नाम दिया गया है। इस मामले पे पीएम मोदी खुद निगाह बनाए हुए हैं और वो खुद इस मामले को लेकर लगातार बैठक भी कर रहे हैं। पीएम ने देर रात भी इस मसले पे अहम बैठक कर कई निर्णय लिए, जिसमें एक निर्णय ये भी है कि यूक्रेन से छात्रों की वतन वापसी के लिए मोदी सरकार के चार मंत्री वहां पहुंचेंगे और छात्रों की मदद करेंगे, जिनमें केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी, विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, किरेन रिजिजू और जनरल वीके सिंह शामिल है, जो यूक्रेन के पड़ोसी देश पोलैंड, हंगरी, स्लोवाकिया और रोमानिया जाएंगे। आपको बता दें कि इससे पहले भी वीके सिंह ने विदेशी धरती पर जाकर भारतीयों को सकुशल वापस लाया था। आपको ये भी याद होगा कि जब शुरुआती दौर में पूरा देश कोरोना महामारी से जूझ रहा था, उस वक्त भी शुरुआत में विदेश में फंसे नागरिकों को लाने के लिए वंदे भारत मिशन शुरू किया गया था और अब एक बार फिर यूक्रेन संकट के समय ऑपरेशन गंगा लॉन्च हुआ है, जिसके तहत सभी नागरिकों को भारत वापस लाना सरकार की प्राथमिकता है। ऐसी तमाम ताजा खबरों को देखने के लिए आप जुड़े रहे VK NEWS के साथ।
ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला twenty four by seven digital news channel V K News, राष्ट्र के नाम।